हम आपको बताएंगे bihar board से जुड़ी हर अपडेट। bihar board के विद्यार्थी बेसब्री से अपने बोर्ड नतीजों का इंतजार कर रहे हैं। 10वीं और 12वीं के दोनों ही विद्यार्थी अपने अपने नतीजों का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। अब हम बात करेंगे कि रिजल्ट जो तैयार होने का काम है वो कहाँ तक पहुंचा है। तो अनुराधा, आप ये बताइए कि हमने सुना है कि O M R, O M R sheet में उनको स्कैन करने के काम में कोई दिक्कत आ रही है, तो बताइए ये काम कहाँ तक पहुंचा है अभी?
जी, दरअसल क्या है, bihar board में में स्कैनिंग के दौरान कुछ ऐसी खबरें मिल रही हैं, इंटर और मैट्रिक के स्टूडेंट्स ने करीब एक लाख स्टूडेंट ऐसे हैं जिन्होंने कर दी है। ये मामला तब सामने आया जब स्कैनिंग का काम चल रहा है। इन ओएमआर शीट कहीं से फटा या मुड़ा हुआ नहीं होना चाहिए। आधे अधूरे ओएमआर शीट की वजह से कई स्टूडेंट्स का रिजल्ट पेंडिंग हो जाएगा। इन स्टूडेंट्स का रिजल्ट पेंडिंग ना हो, इसके लिए बोर्ड ने पूरी तैयारी कर ली है। अब छियालीस लोगों की टीम लगातार इस, इनके सुधार का काम कर रही है और जल्द ही ये स्कैनिंग का काम पूरा हो जाएगा।
है और रिजल्ट तैयार करने की अब बारी है कि रिजल्ट।
आप अपना रिजल्ट देखने के लिए गूगल पर जाए और सर्च करें mister Sharma target dot in. चलिए मैं आप लोगों को गूगल पर जा करके आपको दिखाता हूं कि कैसे सर्च करना है और कैसे आप लोग अपना अपना रिजल्ट देख पाएंगे। तो चलिए आपको गूगल में आ जाना है। इस तरह से गूगल को ओपन कर लीजिएगा, ठीक है। किसी भी ब्राउज़र से आप खोल सकते हैं। और गूगल में आने के बाद जो है ना, आपको यहाँ देखिए सर्च बार में लिखना है, जो मैं आपको टाइप करके दिखाता हूँ। जैसे जैसे मैं कहूँगा वैसे वैसे आपको करना है, ठीक है। पूरा डिटेल्स में बताऊंगा। ये देखिए यहाँ पे मैं लिखूंगा mister Sharma target dot in. Spelling को ध्यान में रखिएगा, M R S H A R M A T A R G E T, ठीक है। यहाँ पे लिखेंगे mister Sharma target dot in. यहाँ देखिए आपको स्पेलिंग दिखाई देगा होगा, दे रहा होगा मिस्टर शर्मा टारगेट, उसके बाद डॉट लिखिएगा। डॉट का मतलब होता है बिंदु, dot in, I N in. यहाँ देखिए मैंने यहाँ पे लिख लिया। ध्यान से देख लीजिएगा, स्पेलिंग को मिस्टेक नहीं करिएगा, ठीक है, तभी आपको पूरी बातें समझ में आएगा। Mister Sharma target dot in करने के बाद आपको डायरेक्ट क्या करना है, सर्च बार में सर्च करना है, ठीक है। तो चलिए मैं यहाँ पे सर्च करता हूँ। कुछ सेकंड का समय लगेगा, कुछ सेकंड, मात्र कुछ सेकंड का समय लगेगा और यहाँ आप लोग होम पेज पे आ जाएंगे, ठीक है। होम पेज पे आने के बाद थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करिएगा और यहाँ पे देखिए क्या लिखा हुआ है दोस्तों, maitric inter result 2023। आपको किसी भी आइकन पे यहाँ पे देखिए टच करना है, इस पिक्चर पे, इस तस्वीर पे, यानी कि पिक पे आप टच करिए। टच करने के कुछ सेकंड के बाद आपको कुछ इस तरह से आइकन दिखाई देगा। ऊपर करिएगा, देखिए कुछ इस तरह से। और यहाँ पे आपको बताया गया है, देखिए ध्यान से बताया गया दोस्तों कि bihar board matric inter result out link active today. Bihar board ने जारी किया maitric inter का फाइनल रिजल्ट, लिंक एक्टिव हो गया है now mister Sharma target dot in. यहाँ से आप लोग इसको पूरा आर्टिकल को आप पढ़ सकते हैं। यहाँ पे किसी भी प्रकार का कोई कंफ्यूजन या कोई डाउट नहीं है, पूरा आर्टिकल को आप पढ़ सकते हैं। पढ़ने के बाद देखिए दोस्तों आप लोग जो है ना, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है ज्वाइन इंस्टाग्राम, आप चाहे तो यहाँ पे हमें फॉलो भी कर सकते हैं क्लिक करके, ठीक है। फिर धीरे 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 देखिए यहाँ पे कुछ आर्टिकल दिया गया है, यहाँ पे आर्टिकल है, थोड़ा सा और नीचे हल्का नीचे आना है। यहाँ पे देखिए आर्टिकल दिया हुआ है, नीचे आइए, नीचे आइए, तुरंत फ़ौरन नीचे आ जाइएगा, कोई डाउट नहीं। इस पूरे आर्टिकल को आप पढ़ सकते हैं अगर आपको कोई डाउट लगता है। यहाँ देखिए लिखा हुआ है कि 10वीं 12वीं कक्षा 2023 का रिजल्ट आप लोग कैसे चेक करेंगे। अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो यहाँ जो जो मैंने यहाँ पे 5-6 स्टेप बताया गया उसको आपको फॉलो करना है। यहाँ देखिए दोस्तों, डाउनलोड inter result 2023, लिंक 1, लिंक 2 और लिंक 3, यानी 3 लिंक आपको एक साथ दिया गया है, कहीं जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप लोग जिस लिंक से चाहे यहाँ पर जो है ना, जिस लिंक से चाहे आप लोग अपना रिजल्ट को चेक कर सकते हैं। लिंक 1 पर दबाने के बाद आपके पास जो है ना आइकन खुलेगा, उसमें आप लोग, अ, रोल कोड, रोल नंबर और कैप्चा भरने के बाद जो है सबमिट कर दीजिए, आप लोगों का अपना रिजल्ट आपके पास हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर आप हमें चाहे तो ज्वाइन कर सकते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि आपको एग्जाम से संबंधित सारी जानकारी, ए टू जेड जानकारी जो है ना bihar board की ए टू जेड जानकारी आपको मिलती रहेगी यहाँ पे व्हाट्सएप ग्रुप पे। टेलीग्राम को आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं, इंस्टाग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है मेरा, जिस पर मैं केवल स्टडी कराता हूँ, उस पर जाकर जो आप चैनल देख रहे हैं यहाँ पर भी आपको जो है ना, अ, एजुकेशन से संबंधित सारी जानकारी दी जाती है। साथ में आपको जो है ना A to Z, A to Z class tenth की तैयारी कराई जाती है। माय ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पे क्लिक करके मेरे वेबसाइट पर आप जा सकते हैं। तो कुछ इस तरह से आप लोग अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। ये था आप लोगों का इंटर वालों का रिजल्ट। इसी तरह से मैं आपको आइकन दिखा देता हूँ, वहाँ से आप 10th का पूरा ऊपर आ जाएंगे। यहाँ देखिए पूरा ऊपर आने के तुरंत बाद जो है ना आपको, अ, एक सेकेंड, आपको पूरा आइकन जब ऊपर आ जाएगा तो आपको जो है ना यहाँ पे दिखाई देगा। ये देखिए मैं आपको बता देता हूँ, ध्यान दीजिएगा। अ, यहाँ पे, यहाँ देखिए, यहाँ दिया गया है दोस्तों, अ, 10th 12th result live, यहाँ पे लिंक एक्टिव टुडे लिखा हुआ है। यहाँ पर आप जा करके 10th क्लास का रिजल्ट देख सकते हैं जब 10th क्लास का रिजल्ट आ जाएगा तो। ठीक है, अलग से मैं आप लोगों के लिए जो है ना, अलग से, अलग से मैं आप लोगों के लिए 10th क्लास का भी रिजल्ट ऑप्शन देखने का बना दूंगा, जहां से आप लोग देख सकते हैं। ठीक है, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल साबित होने वाला है। अगर आप लोग अभी तक चैनल को लाइक नहीं किए तो लाइक कर लीजिए, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को दबाना नहीं भूलिएगा, क्योंकि आप लोगों को पता है जो भी मैं वीडियो बनाता हूं पूरा सटीक एंड क्लियर बना बताता हूं। यहां पर क्या लिखा हुआ है देखिए दोस्तों, यहां पे लिखा गया है, यहां देखिए, यहां पे लिखा हुआ है आपका कमिंग सून। क्या लिखा हुआ है? कमिंग सून का मतलब होता है आने वाला है, जल्द आने वाला है। bihar board result डिक्लेयर्ड होने वाला है। अभी समय है क्योंकि इंटर के कॉपी का मूल्यांकन कार्य अभी शुरू है, अभी समाप्त नहीं हुआ है। समाप्त होने के तुरंत बाद जैसे ही समाप्त हो जाता है तो आप लोगों को यहाँ पर विजिट करेगा, आप लोग अपना रिजल्ट को देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों।
तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, समझ में आया होगा। वीडियो पसंद आया हो, समझ में आया हो तो लाइक करिएगा। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके साथ में बेल आइकन को दबाना नहीं भूलिएगा, क्योंकि जब भी मैं वीडियो को लाऊंगा तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएगा। और इस बार का जो रिजल्ट होगा ना, आपका बेहतर से बेहतर रिजल्ट आने वाला है, क्योंकि जिस तरह से कॉपी का मूल्यांकन कार्य पिछले कुछ दिनों से हुआ है, ऐसे देखकर लगता है कि आप लोगों के लिए जो है ना झोला भर के भर भर के आपको नंबर दिया जा रहा है। तो ये बहुत खुशी की बात है। आप लोग मुझे कॉमेंट करके बताइएगा क्या इस बार का रिजल्ट बेहतर होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर बताना। और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है, उसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, अपना बहुत ख्याल।